उत्तराखंड में बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, इसे खत्म करने के लिए उत्तराखंड सरकार लगातार प्रयास कर रही है। अब इसी क्रम में Uttarakhand Tourism Department उत्तराखंड के लगभग 4000 लोगों को स्किल्ड कर रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए Uttarakhand Tourism Department की अपर निदेशक पूनम चंद जी हमसे जानेंगे कि किस तरह से युवाओं को रोजगार के प्रति अग्रसर करने के लिए टूरिज्म डिपार्टमेंट काम कर रहा है। मैडम, कितने लोगों को आप प्रशिक्षित कर रहे हैं और इससे कितना फ़ायदा होने आने होने वाला है आने वाले समय में युवाओं को?
इससे युवाओं को स्वरोजगार, स्वाभिमान, उनकी दोनों ओर से उनको हम इस, इस दिशा में कार्य कर रहे हैं। और हमारे जो राज्य के जो युवा हैं वो हमारे पर्यटक स्थलों को बहुत अच्छी तरह से टूरिस्ट को एक पैकेज बना करके बहुत अच्छे से पैकेजिंग करके बता पाएंगे, क्योंकि हमारा राज्य इतना सुंदर है प्राकृतिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, और हमारी जो विरासत में हमें अद्भुत सौंदर्य जो मिला हुआ है उस सबको पर्यटकों को बता पाएंगे। तो इसीलिए हम उनको प्रशिक्षित कर रहे हैं कि वो टूरिस्ट को अच्छे से उनकी आइटनरी कैसे प्लान करें, उन्हें बेसिक हेल्थ हाइजीन उसको कैसे मेंटेन करते हुए बताएं, और उनको कौन से वहाँ के बेस्ट रिजॉर्ट्स हैं, कौन से अच्छे होम स्टेज हैं, कौन सी अच्छी जगह है, उन सब के बारे में बता पाएँ।
कितने ऐसे युवा हैं जो अभी तक आपसे जुड़े हैं और कितने लोग जुड़ने वाले हैं आगे और इसमें?
तीन हज़ार दस लोगों को हम लोग ट्रेनिंग अभी तक कंप्लीट कर चुके हैं। हम लोगों का ये माननीय मंत्री जी के दिशा निर्देश में उन्होंने एमओयू साइन करवाया था उनके गाइडेंस में, और हम लोग इस साल तीन हज़ार दस लोगों को ऑलरेडी ट्रेनिंग कर चुके हैं और मार्च तक हमारा लक्ष्य है कि चार हज़ार लोगों को हम पूरी कर लेंगे ट्रेनिंग।
अच्छा, उत्तराखंड में जो अभी एक नई चीज़ डेवलप हुई है कि उत्तराखंड के जो होम स्टे हैं उनको ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए उत्तराखंड सरकार काम कर रही है, क्योंकि स्वरोजगार है, लोग अपने घरों से रोज़गार प्राप्त करेंगे, तो उसको लेकर के टूरिज्म डिपार्टमेंट किस दिशा में काम कर रहा है?
जी हाँ, टूरिज्म डिपार्टमेंट बहुत सी दिशाओं में काम कर रहा है, क्योंकि जो होम स्टे क्लस्टर्स जहाँ पर हैं हम उन एरियाज़ को भी डेवलप कर रहे हैं, और होम स्टे क्लस्टर्स में हम लोग विलेजेस को भी पूरा कुछ विलेजेस को भी हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है जिसको सरकार अपनी ओर से उनको डेवलप कर रही है। और आपको मैं जैसे सरमोली पिछले बार हमारा बेस्ट टूरिज्म विलेज का था, तो उसका जो मॉडल था वो कम्युनिटी डेवलपमेंट का था, तो कम्युनिटी के साथ में कैसे हम आगे बढ़ें, किस तरह से विकास हो, उस पर भी हम लोग कार्य कर रहे हैं। और जो माइग्रेशन अफेक्टेड विलेज है उन पर भी काम हो रहा है। इसके साथ ही कुछ विलेजेस को हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है जिसको हम लोग Delhi school of planning of architect, उनसे हम लोग उसका आर्किटेक्चरल ड्राइंग बना करके हम उसका विकास करेंगे।
अच्छा, एक बड़ी समस्या आती है टूरिस्टों के साथ जो देश विदेश से आना चाहते हैं। उत्तराखंड में जो छोटे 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 आपके होम स्टे हैं उनकी वेबसाइट नहीं होती है, तो ऐसे सारे जितने भी होम स्टे हैं इनको एक जगह जोड़ करके कोई वेबसाइट या कुछ ऐसा बनाने की तैयारी है आप लोगों की?
हाँ बिल्कुल, उसका विज्ञापन भी प्रकाशित किया हुआ है कि जो लोग भी इसमें करना चाहते हैं तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वैसे निधि पोर्टल भारत सरकार का भी एक निधि पोर्टल है जिसमें अभी आज के दिन में भी उसमें होम स्टे को भी अपना रजिस्टर कर सकते हैं। इसकी रीच इंटरनेशनल है, सारी दुनिया में Nidhi portal N I D H I करके है, उसके माध्यम से भी मैं उसकी स्टेट नोडल हूँ, तो मेरे पास बहुत सारे आवेदन आए हैं। पाँच हज़ार से अधिक लोग हमारे साथ रजिस्टर हो चुके हैं। उसमें भी उसमें बहुत से होटल्स जो भी टूरिज्म सेक्टर के लोग हैं वो लोग सब उसमें आ रहे हैं और वो लोग अपने को रजिस्टर कर रहे हैं।
उसके साथ में स्टेट गवर्नमेंट भी अपनी, हमारा जो पोर्टल है उसमें भी हम लोग उनको मार्केटिंग एंड उसके लिए हम लोग प्रमोट करने के लिए वेबसाइट में कर रहे हैं। हाँ।
हमारे साथ बात करने के लिए अपर निदेशक टूरिज्म डिपार्टमेंट थी, जिन्होंने बताया कि कैसे युवाओं को रोजगार देने के लिए जो स्वरोजगार कर रहे हैं लोग उत्तराखंड में, उनको बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड सरकार लगातार काम कर रही है ताकि लोग अपने पैरों पर खुद खड़े हो सकें, वो अपने आप रोजगार जनरेट कर सकें और अपने साथ साथ जो आसपास के लोग हैं उनको भी रोजगार दे सकें। Danish Khan, ABP live, Dehradun.